बिहार के रोताज सहर के थाना चौक इस्थित एक पेट्रोल पंप से सनिवार देर साम नोजल से पानी निकलने लगा इसके बाद उप भोकताओं ने बवाल कर दिया विवाद इतना बड़ा कि पेट्रोल पंप को बंद कर दिया गया इसका पता उस समय चला जब एक बाइक सवार पेट्रोल भरवाने के बाद गाड़ी स्टार्ट करने लगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई इसके बाद नोजल से निकल रहे तेल की जांच की गई तो उसमें से पेट्रोल की जगा पानी पाया गया इसके बाद बाइक सवार ने विवाज शुरू कर दिया पंप के प्रवंधक अमित सरावगी ने मौके पर पहुँच कर पंप को बंद करा दिया मामले की जाच की गई तो पता चला कि मेकेनिक की गलती से टंकी का ढखकन खुडा रा गया था सुक्रवार देर साम हो रही लगंतार बारिस के कारण टंकी में बरसाथ का पानी घुज गया इस गटना के बाद पेट्रोल पंप प्रवंधक ने पंप को बंद करा दिया बाद में टंकी से पानी को निकलवा कर पंप को दुबारा चालू कराये गया वीडियो की अपडेट पाने के लिए चैनल सस्क्राइब करते समय बेल आइकन जरूर दबाएं